आज एक डॉक्टर ने आप पर जो है इल्ज़ामात लगाए एक सिटिंग मिनिस्टर पे, आप इस हवाले से क्या कहेंगे?
देखिए, मैं तो गई हुई थी, बच्ची एक कल मलीर की एडमिट हुई है वहाँ पे। तो जब मैं वापस आई तो मेरी औरत फाउंडेशन के साथ मुलाकात थी, हमारी बाकायदा मीटिंग चल रही थी। तो मुझे कुछ फ़ोन्स आने शुरू हुए। जब बहुत ज़्यादा फ़ोन आए और मैं मेरी आदत है कि मीटिंग है तो मैं कैसे अटेंड करूँ, लेकिन फिर इधर मेरे ऑफिस के दरवाज़े पे उन्होंने कहा कि कुछ मामला हो गया है dua zehra केस में आपके ऊपर। तो मैं हैरान हो गई क्योंकि हमने इस केस को अल्ताफ़ खोसो से लेकर जिब्रान नासिर को दे दिया था, क्योंकि जिब्रान कुछ ऐसा टाइम आ गया था कि इसको शायद सुप्रीम कोर्ट और फिर बहुत ज़्यादा जगह, तो हमारे पास लॉयर्स की कमी है। तो हमने बाकायदा डिक्लेरेशन साइन करा के उनके वालिदैन से टाइम लेकर फिर जिब्रान साहब के पास भेज दिया था। तो उस दिन के बाद से ज़ाहिर है कि कोई मेरा ना जिब्रान से मेरी बात होती है। हाँ, केस के मुतालिक जो भी चीज़ें चल वल रही होती हैं मुझे पता चल जाता है क्या है। और कभी कभार उनके वालिदैन या कोई रिश्तेदार बता देता है क्या हो गया फ़ोन पे। उसके वालिदैन भी अभी बेचारे बताने लगे हैं, जब से ज़रा एक बच्ची को मिल विल लिए तो बड़े शौक़ से मुझे बताया, मैंने भी। तो अब जब ये हुआ तो मैं हैरान हो गई। तो फिर मुझे किसी ने वीडियोस भेजी कि भाई ये ख़ातून ये बोल रही है। तो मैंने पहले तो अपना फ़ोन चेक किया कि मामलात क्या हैं, मेरी तो किसी से बात ही नहीं हुई है। तो उल्टा जो है इनका मेरे पास तीस तारीख़ को कॉल्स आई हुई हैं और जो मैंने अटेंड नहीं की, मिस्ड वॉइस कॉल हैं और मिस्ड वॉइस कॉल हैं। फिर इसके अलावा इन इन्होंने कोई पेपर भेजा हुआ है जिस पे रिकमेंडेशन इन्होंने लिखा हुआ है। फिर मैंने आज पढ़ा है। अब ये सेल मोबाइल फ़ोन जो है व्हाट्सएप में अल्लाह ताला <laughs> जो है व्हाट्सएप बनाने वालों को जो है वो मैं समझती हूँ दुआएं देनी चाहिए। काफिर भी क्या क्या चीज़ बना जाते हैं जिनको हम कहते हैं। तो उन्होंने अब इसमें देखा जा सकता है कि इनके मैसेजेस कब सीन हुए, मैंने इनकी रिकमेंडेशन खोली या नहीं, और इन्होंने जो मुझे मैसेज किए हैं और डिलीट किए हैं वो मैंने देखे या नहीं और कब देखे। तो फिर मैं, वो भी मैंने इस तरह पहचाने कि इनका जो जितना चेहरा नज़र आ रहा था, मैंने कहा देखूँ मुझे कभी किसी ने, तो मेरे पास इनका नंबर भी सेफ नहीं है, ख़ुद इन्होंने नीचे डॉक्टर फ़ातिमा लिखा हुआ है। तो उस वक्त मेरी उंगली भी लग गई, बल्कि कॉल हो गई थी, मैंने उसको भी फ़ौरन ख़त्म किया, वरना ये कह देती धमकी की कॉल है। और इसके बाद मैंने हेल्थ सेक्रेटरी साहब को फ़ोन किया कि भाई ये क्या मामला है, क्या है? तो उन्होंने मुझसे कहा कि इनकी मेंटल इंक्वायरी जो है, हेल्थ मेंटल इंक्वायरी शुरू हो गई है, सिर्फ इन्होंने आप ही को नहीं फ़ोन किए, बहुत सारे लोगों को, जिसमें लॉयर भी हैं, dua zehra के वालिद भी हैं, फैज़ मंगी साहब भी हैं शायद, अगर मैं गलत नहीं हूँ, और हेल्थ सेक्रेटरी साहब भी हैं, इन्होंने किस किस को क्या क्या भेजा है। तो आप फ़िक्र ना करें और इस तरह से हुआ, हमें अफसोस है। और ज़ाहिर है मुझे गुस्सा भी आ रहा था, मैंने उन पे गुस्सा भी किया, ये क्या हो रहा है। तो ये सारी सूरत हाल है। मैं समझती हूँ कि इस बच्ची को भी हमारी मदद की ज़रूरत है और अगर इसको कोई मसला है, किसी ने धमकी दी है, किसी ने ये कहा है कि हमारा नाम लो, तो हम इसको सपोर्ट करेंगे। हमारा काम नहीं है ये। dua zehra कोई एक केस नहीं है मेरे पास, मेरे पास इस तरह के बहुत ज़्यादा केसेस हैं और मैं समझती हूँ कि इस बच्ची का इलाज होना चाहिए, इसको देखना चाहिए और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई बात नहीं है और आप लोग मुतमईन रहें। हमारे डिपार्टमेंट का काम लोगों की मदद करना है, लोगों को धमकियाँ देना नहीं है, ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना है और वो जारी रहेगा। और मैं समझती हूँ कि डिपार्टमेंट को अपना काम करना चाहिए, हेल्थ डिपार्टमेंट को, कि जो ये ख़ातून ने आज ड्रामा किया है इसका इलाज कराएँ।
क्या कहेंगे आप चाइल्ड प्रोटेक्शन हाउस में कहा गया है कि धमकी दे वहाँ के गई और वहाँ पे जो है वो जहर ऐसी कोई चीज़ आपने पिलाई है, मतलब पिलाने की कोशिश की है, क्या ऐसा कोई वाकया हुआ था क्या?
मैंने तो सुना है कि वो कह रही है पिला दिया है और उन्होंने टेस्ट कराया है जिसमें वो देखें चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट जो है वो अंडर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट आता है, मेरे डिपार्टमेंट के अंडर नहीं आता। और वहाँ पर अ, मैंने जो मालूमात कराई हैं तो इनके केस में तो इजाज़त ही नहीं है किसी को मिलने की। वालिदैन भी जब मिले हैं तो वो उनकी वहाँ पे इतनी सख्ती है कि वो चीज़ें नहीं दे सके। ये मुझे पता चला वीलॉग्स वगैरह जो हो रहे थे उनसे, तो मैं तो वहाँ गई नहीं हूँ। अब पता नहीं ये इमेजिन क्या करती रही है, हेलुसिनेशन का शिकार है कि ये मैंने इससे मिली, मैंने धमकी दी, मैंने इसको जहर पिलाया। तो मैं मेरे लिए काबिल रहम है ये लड़की, मेरे लिए काबिल रहम है ये लड़की। और मुझे तो ये भी नहीं मालूम कि ये चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट मलीर में है किस जगह, बस ये पता है मलीर सऊदाबाद।
आज तक नहीं गए?
मैं आज तक ही नहीं गई, बिल्कुल भी नहीं गई। हम्म।